वैसे तो psychology subject ही बहुत जादा interesting subject है लेकिन इसमें भी जो सबसे जादा interesting branch है वो है abnormal psychology abnormal psychology में हम abnormal behavior, disorders और therapies वगरा के बारे में पढ़ते हैं और यही सब कुछ होता है center of psychology abnormal psychology के बारे में अगर आप detail में जाना चाहते हैं तो आप नीचे description में link पर click करके हमारी दूसरी वीडियो देख सकते हैं जिसमें आपको abnormal psychology को detail में समझाया गया है बात करें अगर आज के topic की तो आज हम बात करने वाले हैं एक काफी विचित्र disorder के बारे में जिसके बारे में आपने काफी सारी movies में देखा भी होगा और सुना भी होगा ये disorder है multiple personality disorder इसको split personality या फिर dissociative identity disorder भी कहते हैं आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे multiple personality disorder क्या होता है ये disorder कैसे होता है और इसके कुछ case examples क्या है और psychology में इसका treatment कैसे किया जाता है तो चलिए बात करते हैं आज के इस topic के बारे में और शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को एक अधिक व्यक्तित्व विकार यानि multiple personality disorder ये एक ऐसा disorder है जिसके बारे में सुनने पर तो ये बहुत अजीब लगता है लेकिन अगर आप इस पर ध्यान दे तो we all have more than one personality अब इस disorder में ऐसा क्या होता है जो कि ये abnormal है चलिए जान लेते हैं सबसे पहले बात करते हैं इस disorder की history के बारे में multiple personality disorder कोई नया disorder नहीं है इसका इतियास कई सालों पुराना है काफी टाइम से ये disorder चला आ रहा है बस फर्क इतना है कि आज के टाइम में लोगों को इसके बारे में बता लगता है तो वो psychology की मदद लेते हैं और अपना treatment करा लेते हैं जबकि पुराने टाइम में multiple personality disorder को disorder माना ही नहीं जाता था पुराने लोग इसको भूत, प्रेट, साया और आत्मा इन सब बातों से जोड कर देखते थे और फिर इसका इलाज भी जाड़ फूक, तंत्र, मंत्र और जादू से करने की कोशिश की जाती थी फिर जैसे जैसे टाइम बढ़ा लोगों में mental health को लेकर थोड़ी समाज आई तब जाकर 19th century में इसको एक mental disorder माना गया इसको mental disorder मान लेने से बहुत ज़ादा फायदा हुआ सबसे बड़ा फायदा तो यह हुआ कि लोगों ने इसके treatment के लिए therapy का सारा देना शुरू किया psychology का सारा देना शुरू किया और लोगों के मन से ये भूत, प्रेज, साया वगेरा का derby धीरे-धीरे खत्म होने लगा तो ये तो थी इस disorder की छोटी से history अब बात करते हैं कि multiple personality disorder होता गया है जैसा कि आपको नाम से clearly पता लग रहा होगा multiple personality यानि कि एक से ज़ादा personalities तो जिस इंसान में ये disorder होता है वो इंसान अपनी personality को छोड़ कर किसी दूसरी personality में चला जाता है और अपने अंदर एक से ज़ादा personality develop कर लेता है और ये जो उसकी दूसरी personality वो develop करता है वो उसकी real personality से एकदम अलग होती है जैसे एक इनसान में अगर ये disorder मौजूद है तो हो सकता है उसकी एक personality में वो इनसान बहुत ज़ादा funny और tension free behave करे और जब वो अपनी second personality में चला जाए तो वो एकदम serious, calm और anxious behave करने लगे यानि उसकी दोनो personality एक दूसरे से बिलकुल ही अलग होंगी और उसकी जितनी भी personality होंगी वो एक दूसरे से बिलकुल ही अलग होती है सभी personality की आदते, behavior, बोलने का तरीका, चलने का तरीका, ये सब एक दूसरे से बिलकुल अलग होता है इस disorder में होता गया है, इनसान अपनी एक personality में कुछ ही time जैसे एक हफ़ता, एक महिना या फिर एक साल तक रहता है फिर खुद ही दूसरी personality में चला जाता है ये सब काफी dramatic तरीके से होता है, एक दम movie जैसा 2007 में एक movie आई थी बूल बुलाया, उसमें बताया गया था कि उस लड़की को multiple personality disorder या dissociative identity disorder होता है और उसी वजासे वो ये सब करती है, जबकि उस movie में इस disorder को गलत तरह से प्रेजेंट किया गया था वो multiple personality disorder का example नहीं है, उस लड़की में जो mental disorder होता है उसका नाम है demonic possession या फिर spirit possession ये disorder multiple personality disorder जैसा होता है, लेकिन इन दोनों में बहुत सारे differences होते है और इस disorder का भी किसी जाड़ फूक, काला जादू, आत्मा से कोई लेना देना नहीं होता जैसा कि उस movie में दिखाये गया है, तो ये movie multiple personality disorder का सही example नहीं है और अगर बात करें इस disorder के सही example वाली movies की, तो South Indian movie है ओ, इसका सबसे अच्छा example है इसके अलावा एक movie जो आप सभी ने देखी होगी वो है अपरीचित वो भी एक सही example है multiple personality disorder का इस movie में एक्टर की तिन personalities होती है और तीनों एक दूसरे से बिलकुल अलग होती है जैसा कि इस disorder में होता है वैसे सच्चा ही तो यह है कि Bollywood ने mental illness को मजाग बना रखा है उनके साब से जिसमें mental illness या कोई disorder होता है वो भूच जैसा दिखेगा डराऊना सा होगा भारी सी आवाज में बात करेगा दूसरों को नुकसान पहुचाने की कोशिच करेगा वगेरा लेकिन ऐसल में disorder में ऐसा कुछ भी नहीं होता इनसान हो सकता है अपने एक नॉर्मल लाइफ भी जी रहा हो और उसके अंदर disorder मौजूद हो movies को छोड़ दे तो Three Faces of Eve और Sibyl जैसे कुछ novels भी हैं जिसमें इस disorder के सही example दिखाए गए है चलिए अब बात करते हैं disorder के कुछ प्रमुक लक्षणों के बारे में जो इस disorder को face कर रहे लोगों में देखे जा सकते या जिनसे पता लग सकता है कि इनसान में ये disorder मौजूद है इस disorder का पहला लक्षण है इनसान को time का अंदाज़ा नहीं रहता उसे पता ही नहीं होता कि कितना समय बीच रहे कितना समय बीच चुगा है वो हमेशा अपने past में खोया रहता है उसको past की बाते ही बार बार याद आती रहती है वो अपनी past के बारे में इस बार बार सोचता रहता है अपने present से उसका रिष्टा एकदम तूट सा जाता है उसे present से कोई मतलब भी नहीं होता क्या चल रहा है, लाइफ में कौन कौन है, लाइफ में करना क्या है और वो अभी लाइफ में क्या कर रहा है इससे उसे कोई मतलब नहीं रह जाता इस disorder का दूसरा लक्षर है इंसान के अंदर बिना किसी बजाई depression जनम ले लेता है उसके अंदर हमेशा anxiety और stress भरा रहता है वो हमेशा बेचैन रहता है उसके मन में बार-बार बुरे खयाल आते रहते है तीसरा लक्षर है खुद को नुक्सान पहुचाना खुद को दर्द देना जैसे ब्लेड से अपना हाथ काट लेना दिवार पर सर मारना, हाथ मारना किसी भी तरह से वो खुद को नुक्सान पहुचाना चाता है और खुद को नुक्सान पहुचाने के बाद वो relax फिल करता है इसका चौथा लक्षर है इस disorder का सामना कर रहे हैं लोगों में देखा गया है कि बहुत सारे ऐसे लोग होते है जोन्होंने आज तक कभी नशा नहीं किया smoking नहीं की, drinking नहीं की लेकिन यह disorder उनके अंदर जब develop हो जाता है तो वो नशा करने लग जाते है इस disorder की starting में उन्हें नशा करने की लत भी लग जाती है इन लक्षडों के अलावा कुछ और लक्षड़ है जैसे कि सर में लगतार दर्द रहना हमेशा tired फील करना पूरी body में दर्द रहना और उनके अंदर eating disorder भी develop हो जाता है यह कुछ लक्षड़ है जिनसे पता लग सकता है इस disorder में इनसान का ज्यादातर वक्त डिप्रेशन में ही बीचता है अब देखते हैं कि इस disorder होता क्यों है ऐसी कौन सी वजा है जिनसे इस disorder इनसान के अंदर जन्म ले लेता है इस disorder के पैदा होने का सीधा संबंद उसके past से होता है और इसका सबसे बड़ा जो कारण है वो है बचपन में इनसान के साथ हुआ बुरा व्यवार जिसमें mostly sexual abuse ही इसका reason होता है बहुत सारे cases में देखा गया है कि जब 4 से 6 साल की उमर में किसी बच्चे के साथ especially किसी लड़की के साथ इस तरह से कोई sexual abuse की घटना होती है तो उससे बच्चे को एक सद्मा लगता है एक emotional shock लगता है जो आगे चल कर इस disorder का रूप ले लेता है होता गया जब बच्चा कम उमर में ये सा face करता है तो इस emotional shock से वो खुद को दूर करने की कोशिश करने लग जाता है और इन सब को भूलने की कोशिश करता है और इस बुरे past experience को भुराने के लिए उनसे बचने के लिए एक नई personality अपने अंदर पैदा कर देता है और इस नई personality में उसको सब कुछ नया लगने लगता है और वो अपनी पुरानी personality को दिरे-दिरे भूल जाता है अब एक case example के जरीए multiple personality disorder को समझने की कोशिश करते हैं उसके बात-बात करेंगे इसके treatment के बारे में Example बशलू करने से पहले एक बहुत common सा question है जो काफी लोगों के मन में आता है कि एक इंसान जो कि इस disorder को face कर रहा है उसमें कितनी personalities तक हो सकती है इस question का answer देने के लिए एक study की गई थी Ross के द्वारा जिसमें पाया गिया कि on an average एक इंसान में 15 personalities तक पाई जा सकती है लेकिन एक case जो काफी ज़्यादा light में रहा था वो था Trudy Chase का case जिसमें Trudy नाम की इस lady में 92 अलग-अलग personalities पाई गई Trudy एक American author थी जिन्होंने अपनी autobiography में इस disorder के बारे में खुच से बात की उन्होंने अपनी इस autobiography में बताया कि बचपन सही उनके stepfather उनको violently, sexually और physically abuse करते थे और उनकी teenage में उनकी mom ने भी उनको कभी support नहीं किया हमेशा उनको ignore किया गया जिस वजासे उनके अंदर ये disorder develop होने लगा इसे तरह से एक और example है इस disorder का वो है Julie का example Julie was a 36 year old married woman उसका एक 8 साल का stepson था Adam Adam बार-बार एकी class में fail हो रहा था जिस वजासे Julie को लगा कि उसे अपने बेटे के साथ psychological clinic में जाना चाहिए Julie के बारे में detail में जानना पड़ा फिर Julie के session स्टार्ट हुए Julie एक बहुत simple घर-बार पे ध्यान देने वाली family का ध्यान रखने वाली महिला थी लेकिन 6 session के बीच में उसने psychologist को shock कर दिया उसने अपने psychologist को बोला कि वो चाहती है कि इस session का हिस्सा कोई और भी बने शुरू में तो psychologist को लगा कि शायद भार कोई उसका wait कर रहा होगा जो Julie की साथ अंदर आकर उसके बारे में जानकारी देने वाला है लेकिन उनने देखा कि Julie ने अपनी आखे बंद कर ली और कुछ टाइम बाद दीरे दीरे अपनी आखे खोली आखे खोलते ही Julie का attitude बिल्कुल change हो चुका था उसने खुद को Jerry बताया और अपने मुँ से cigarette निकालके उसे बुझाते हुए काकी वो चाहती है कि Julie smoking ना करे उसे टेबैको की smell बिल्कुल पसंद नहीं है Jerry की तरह थोड़ी देर बात करने के बाद फिर से आखे बंद करके खोलने पर उसने खुद को Jenny बताया Jenny ने सब detail में बताया कि Jenny ही उसकी real personality है और जब वो 3 साल की थी तब वो Jerry बन गई थी और 8 साल की उमर में वो Julie बन गई ये सब personalities develop होने के reason में उसने बताया कि उसके family problems की वज़ासे उसके अंदर बहुत ज़ादर stress पैदा हो गया था जिस वज़ासे वो कुछ करी नहीं पाती थी और इसी stress को दूर करने के लिए उसने अपनी ये दो personalities का सहरा लिया जनी ने बताया कि दर असल 3 से 8 साल की age में उसके पड़ोसी ने उसको sexually harass किया था कही बार और 8 साल की age में पहुंचने पर उसके parents ने उसको किसी और को permanently go दे दिया ये कहते हुए कि वो आदत से अच्छी नहीं है और वो कभी भी सुधर नहीं सकती इस सबका उसके दिमाग पे बहुत गहरा आगात पहुचा और इसी वक्त वो जैनी से जूली बन गई थी और ध्यान देने लाएक बात ये है कि जूली जैरी के बारे में कुछ भी नहीं जानती थी ये सारी बाते उसको इस session से 2 साल पहले पता लगी यानि कि जब वो 34 साल के उमर में पहुची तब उसको अपनी बाकी की personalities के बारे में पता लगा तो यहाँ पे अगर हम ध्यान देंगे तो पता लगेगा कि जूली, जैरी और जैनी तीनों ही personalities उनकी आदते और बात करने का तरीका एक दूसरे से बिलकुल अलग था तो जूली का case भी multiple personality disorder को समझने के लिए एक best case है चली अब बात करते हैं सबसे जरूरी चीज के बारे में कि इस disorder का treatment साइकलोजी में किस तरह किया जाता है आज इतनी सारी facilities होने के बाद भी इस disorder का treatment करना साइकलोजिस्ट के लिए एक challenge जैसा होता है बिसिकली disorder का treatment दो तरह की therapy से किया जाता है इस तरह की therapy में psychologist उस इंसान के automatic thoughts को सुनता है समझता है फिर note कर लेता है उसके बाद उसे उसके irrational thoughts का सामना करने और ऐसे thoughts को दूर करने के लिए कहा जाता है जिससे ये बता लग सके कि ऐसे thoughts उसके मन में आ क्यों रहे है और ये सब सोचने के पीछे उस इंसान की क्या मजबूरी है क्यूं वो ऐसा सोच रहा है क्यूं उसने ये personalities अपने अंदर develop की है और ये सब पता लगाने के लिए कहीं कहीं hypnosis का भी सारा लिया जाता है इसके बाद जो दूसरे तरह की therapy है वो है psychodynamic therapy इस therapy से 94% chance होते हैं कि इनसान पूरी तरह से इस disorder से चुटकारा पा सकता है इस therapy में सबसे पहले उसे एकदम खुल कर अपने सारी problems और सारी personalities के बारे में बोलने को कहा जाता है फिर उसे एक-एक करके उसकी सारी personalities से अबगत कराया जाता है और उसे कहा जाता है कि वो अपनी सारी personalities की सारी बाते ध्यान रखे यानि ये ध्यान रखे कि कौनसी personalities उसे क्या करने को कह रही है इस process के बाद उसे ये विश्वास दिला जाता है कि उसकी एक ही body है, एक ही soul है, एक ही mind है जिसमें अलग-अलग तरह की personalities का होना बस एक ब्रहम है ये जो भी personalities के बारे में वो सोच रहा है, वो सब उसका सिर्फ एक बहम है, बस एक बक्वास है दरसल ये जो आपकी अलग-अलग personality है, वो आपके खुद के द्वारा अपने बच्पन में खुद को self hypnosis करके बिना किसी कारण के बनाई की pseudo दुनिया है जिसकी आपको reality में कोई जरूवत नहीं है, और क्योंकि अब आप एक adult है और आपके अंदर, आपकी खुद की personality के अंदर, आपकी real personality के अंदर इन सब problem से निबटने की power मौजूद है इन सब का result यह होता है कि इनसान अपनी real identity को जादा value करने लगता है, अपनी real identity, real personality को एहमियत देना शुरू कर देता है, और फिर कुछ time के बाद disorder के सारे लक्षन दीरे दीरे कम होने लग जाते हैं, और एक समय के बाद यह disorder पूरी तरह से खत्म हो जाता है यह therapy हमेशा काम करती है, इससे diagnose किये गए mostly cases हमेशा solve ही हुए है और treatment करने वाले को हमेशा फायदा हुआ है, तो दोस्तों यह थी complete information multiple personality disorder के बारे में, वीडियो को share जरूर कीजिए, जिससे इसका treatment जादा स्यादा लोगों तक पहुंच सके, और mental health से related आपके मन में कोई भी व बॉक्स में share कर सकते हैं, या फिर आप हमें Instagram पर message करके हमसे share कर सकते हैं, वीडियो helpful लगियो तो वीडियो को like जरूर कीजिए, और psychology से जुड़ी हुई interesting और informative वीडियो देखने के लिए subscribe कीजिए the psychology classes को, और साथ में press कीजिए bell icon को, हम जल्दी मिलेंगे आपसे एक नई topic, एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जुड़े रहें the psychology classes के साथ, थैंक यू